इस वीडियो में हम लोग 2022 june shift के hydrocarbon के क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं। तो let's start one by one. The major product of A in the following reaction has dash S P two hybridise carbon. तो पहले इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं। टू सेवन डाई मिथाइल, ये एक ही बार होना चाहिए, मिथाइल टू सिक्स ऑक्टाडाइन। पहले तो ऑक्टा यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टू और सिक्स पे वन टू, टू पे वन टू और टू पे मिथाइल भी लगा देना है। ये रहा टू पे मैंने मिथाइल भी लगा दिया, ये तो खुद भी मिथाइल था। आ, टू के बाद अब सिक्स पे, तो ये one two three four five six, six पे भी एक डबल बॉन्ड लगा दिया है मैंने, और दूसरा मिथाइल सेवन पे लगाना है, सेवन पे मिथाइल, यानी दोनों एंड से ये सिमेट्रिकल है, यही है, ठीक है। और इसका रिएक्शन द, अच्छा ये रहा H प्लस रिएक्शन कराना है, ठीक है। ये तो क्लियर दिख रहा है कि H प्लस एक जगह प्लस डेवलप करेगा, वो प्लस घूम के अपने ही दूसरे कार्बन पे अटैक करेगा, यही कहानी होनी है। तो शुरू करते हैं। H प्लस पहले तो मैं यहाँ पे अटैक करा दूँ, ये इधर आएगा इलेक्ट्रॉन और वो H प्लस से रिएक्ट कर लेगा। पॉजिटिव यहाँ पे आना है क्योंकि थ्री डिग्री ज़्यादा स्टेबल बनेगा। तो पहले मैं बना लिया, इसको थोड़ा सा घुमाना भी शुरू करता हूँ मैं। ये सी एस थ्री, ये सी एस थ्री, क्योंकि इसी के ऊपर अटैक होना है तो थोड़ा सा मैं घुमाना भी शुरू कर रहा हूँ अभी से। ये कार्बन, फिर ये कार्बन, Hydrogen मैंने बैलेंस नहीं किया, वो अंडरस्टूड है कि C S two C S two होना है। एक दो तीन, चौथा, और ये चौथा का डबल बॉन्ड टूट चुका है, ठीक है, तो इसको मैं कार्बन ही लिख रहा हूँ, ठीक है ना। और चौथे के बाद ये पांचवा आया, इस पर दो मिथाइल लगे हुए हैं, ये देखो ये पांचवा, इस पर दो मिथाइल लगे हुए हैं और इसके ऊपर प्लस है। तो one two three four five six यही कनेक्ट होंगे आपस में। तो अब यहाँ से अब ये घूम के इसके ऊपर अटैक करेगा, तो ये माइनस, एक मिनट गड़बड़ कर दिया मैंने, माइनस उस पर नहीं आ सकता क्योंकि थ्री डिग्री नेचर का है। ये यहाँ पे इसके ऊपर प्लस ज़्यादा स्टेबल होगा ना कि माइनस, ठीक है ना। तो माइनस इधर जाएगा, इधर माइनस इधर प्लस, और ये माइनस इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। तो इसीलिए जो रिंग की साइज़ होगी वो हो जाएगी वन टू थ्री फोर फाइव और, और पाँच मेंबर की रिंग होगी। ये बन गया, ये ऐसे इसके साथ कनेक्ट होगा और इसके ऊपर माइनस आएगा। तो पहले मैं बना लेता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये फाइव मेंबर की रिंग मैं इसको बना देता हूँ। ये बना दिया मैंने फाइव मेंबर की रिंग, नंबरिंग कर देता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव, कहीं से भी आप कर दो वन टू थ्री फोर फाइव। तो देखो भाई फाइव वाले पे ये लगाना है मुझे, एक ये वाला फाइव पे ये लगना है कार्बन, ये सी एस थ्री और ये सी एच थ्री, और यहाँ से इलेक्ट्रॉन इधर गया था, इधर माइनस था, तो इसके ऊपर प्लस आएगा।
और इसके अलावा कार्बन नंबर वन पे आ जाओ, इस पर भी दो मिथाइल लगाने हैं मुझे, ये मैंने दो मिथाइल लगा दिया, ये आ गया हमारे पास। अब इसके बाद तुम्हें पता है यहाँ से एक H प्लस हटेगा, इस H प्लस को हटाओ, ये H प्लस भागेगा, यहाँ माइनस आएगा, ये माइनस प्लस बॉन्ड बना लेंगे, तो ये वापस इधर बॉन्ड बना लेगा। और अब हमारे पास हो जाएगा फाइव मेंबर रिंग, उसका डबल बॉन्ड, यहाँ पे दो मिथाइल वाले कार्बन और यहाँ पे दो मिथाइल ये रहा। इसमें टोटल sp2 कार्बन ये है और ये है, दो sp2 कार्बन है, डबल बॉन्ड वाले कार्बन को sp2 कहते हैं, तो इसीलिए इसका आंसर टू हो जाएगा। Will have two. Now heading for the next, कह रहा है statement one, the presence of weak pi bond makes alkene less stable than alkane से एकदम सही, क्योंकि एल्कीन की स्टेबिलिटी एल्केन से इसीलिए कम होता है क्योंकि एल्केन में सारे के सारे जो बॉन्ड्स होते हैं वो सिग्मा नेचर के हैं, पाई नेचर का कोई बॉन्ड नहीं होता, और सिग्मा हमें पता है स्ट्रॉन्गर होता है पाई के कंपेयर में, तो इसीलिए एल्केन ज़्यादा स्टेबल होते हैं एल्कीन से, क्योंकि ये सैचुरेट हो चुका है सारे के सारे, इसमें सिग्मा बॉन्ड है, कोई वीक पाई बॉन्ड नहीं है। दूसरा कह रहा है the strength of double bond is greater than carbon carbon single bond. Well obviously बात है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, दो बॉन्ड की ताकत कहाँ इसके सामने एक बॉन्ड की ताकत टिकने वाला है, तो डबल बॉन्ड ऑलवेज ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा सिंगल बॉन्ड के कंपेयर में। Thermodynamics भी है इसमें, तो इसलिए both the statement is correct, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट ऑप्शन ही दिख गया हमें, both the statement is correct. Third question पे आते हैं, कह रहा है which of the following reagent will convert A and A to B में कौन कन्वर्ट करेगा। एक बार थोड़ा सा मैं ना एल्कीन के बारे में आपको बता देता हूँ। एल्कीन यही मेन होता है hydrocarbon में, वैसे एल्केन के भी थोड़े बहुत रिएक्शंस पता होने चाहिए। एल्कीन अभी है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ इसमें एल्कीन में क्या-क्या आपको कवर करना है। देखो भाई, एक तो सबसे पहले ये कि एल्काइन प्रिपरेशन वाले पार्ट में जो जो पॉसिबल है मैं बता देता हूँ। इसमें दो रिएजेंट आते हैं, एक तो Lindlar catalyst H two P D B S O four quinoline, quinoline ये लिंडलर कैटलिस्ट है, ये कभी भी आएगा तो सिस बनेगा, ऑलवेज ये सिस एल्कीन देगा आपको। और अगर बर्च रिडक्शन आप कराओगे N A in liquid ammonia में तो ये ट्रांस बनाएगा, R C double bond R और ये एच और ये एच, ये देगा ट्रांस। ठीक है, पहला ये हो गया। दूसरा इसके अलावा आपको ध्यान में क्या रखना है, अल्कोहलिक के ओ एच वाला जो कि बीटा एलिमिनेशन कराता है। कोई भी अगर अल्कोहल हो, कोई भी alcohol C H three C H O H C H H C S three, alcohol ले लिया, sorry alkyl halide, alkyl halide, E two बता रहा हूँ मैं। तो कोई भी हैलाइड हो, ये एच है, इसके एक एच को मैंने अलग कर दिया। इसको अगर आप एल्कोहलिक के ओ एच से ट्रीट कर दो तो एरो पे दिख जाए एल्कोहलिक के ओ एच, तो आपको एच एक्स को बाहर करके डबल बॉन्ड बनाना है। C S three C H double bond C H and C S three, alkene ही बनेगा, ये तय है, इट विल फॉर्म एल्कीन। तो दूसरा ये एल्कोहलिक के ओ एच का रोल। तीसरा है डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल, जो मैं लिख रहा था एक्चुअल में वो अब लिख रहा हूँ। डिहाइड्रेशन, ये सब बीटा नेचर के हैं। देखो एक्स जिस कार्बन से लगा हुआ है इसको अल्फा कहोगे तो एच इसके रिस्पेक्ट में नेक्स्ट वाला कार्बन यानी बीटा कार्बन से ही एच हटेगा, चाहे वो बीटा ये हो या ये हो। तो आप पूछोगे कि सर इसमें अल्कोहलिक वैसे कितने प्रोडक्ट बनेंगे, मैं कहूँगा दो, चाहे तो एच एक्स ऐसे निकल के यहाँ डबल बॉन्ड आए या यहाँ से एक एच और ये एक्स निकल के यहाँ डबल बॉन्ड आए। तो इसीलिए उस केस में हमें मेजर माइनर देखना पड़ता है, जिसके हाइपर कॉन्जुगेटिव Hydrogen ज़्यादा वो मेजर, या ईजी लैंग्वेज में जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पे ज़्यादा एल्काइल ग्रुप लगे हों वो मेजर। ठीक है, तो जो दूसरा प्रोडक्ट आएगा वो माइनर हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं बना दूँ उसे भी तो ये C H two double bond C H C H two C H three, इसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पे देखोगे तो सिर्फ एक एल्काइल लगा हुआ है, वाइल इसमें कार्बन कार्बन जो डबल बॉन्ड वाले कार्बन है उस पर दो एल्काइल लगे हुए हैं, दो मिथाइल, तो इसीलिए ये ज़्यादा स्टेबल। अगला है फिर से बीटा एलिमिनेशन ही होगा, लेकिन इस बार concentrated H two S O four ले रहे हैं और डिहाइड्रेशन होगा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, पानी निकाल देगा और वाटर हटते ही double bond C S C S three बन जाएगा। ठीक है, तो मेन मेन अभी मैं बता रहा हूँ। तो ये तीन मेथड ऑफ प्रिपरेशन का सबसे ज़्यादा बोलबाला है। इस मैकेनिज्म को कहते हैं हम ई टू, इसको कहते हैं हम ई वन एलिमिनेशन। एडवांस वगैरह के लिए तो ये भी ज़रूरी हो जाता है ई टू ई वन का डिटेल। मेंस में तो खैर इससे भी काम चल जाता है हमारा। अब आते हैं प्रॉपर्टीज़, रिएक्शंस कौन कौन से इंपॉर्टेंट है इसके। तो देखो भाई, सबसे पहला रिएक्शन एल्कीन का क्या क्या है मैं बता रहा हूँ। कोई भी एल्कीन लो तो क्या क्या हो सकता है। देखो पहले मैं आपको ऐसे बताता हूँ, पहले तो रिएक्शन आएगा X two C C L four, C C L four ये मिलता है, इसमें एक्स एक्स का एडिशन होगा, X and X addition, majority addition के होंगे। फिर पूछा जाएगा कि एक्स टू के साथ वाटर ले ले तो क्या होगा, सॉल्वेंट बदल दिया तो कुछ नहीं, उस केस में X and O H addition करा देना है आपको, ठीक है ना। एक्स के ऊपर प्लस होता है, इसके ऊपर माइनस, और ये मार्कोनिकॉव होगा, मार्कोनी कोनिकॉव। आप पूछो ये क्या होता है सर, मैं कहूँगा इसमें पॉजिटिव स्पीशीज़ को उस कार्बन पे देना है जिस पे ज़्यादा Hydrogen है, अभी मैं उसको कवर करूँगा। तो एक पहला रिएजेंट ये आता है। दूसरा है डायरेक्ट एच एक्स का रिएक्शन, एच एक्स का। अब इसमें थोड़ा सा होता है एक केस को छोड़ के, देखो एच एक्स का एडिशन क्या होगा, इसमें H plus and X minus का मार्कोनिकॉव एडिशन होना है, मार्कोनिकॉव एडिशन होगा, मार्कोनिकॉव एडिशन।
ठीक है, ऑलवेज ध्यान रखना। और ये कार्बोकेटाइन मैकेनिज्म से होता है, इसीलिए हाइड्राइड शिफ्ट मिथाइल शिफ्ट होने के इसमें चांसेस होते हैं। अब क्या है, पेरोक्साइड ले लोगे ना, सिर्फ एच बी आर जो है वो पेरोक्साइड के प्रेजेंस में डिफरेंट बिहेव करता है। इसके साथ पेरोक्साइड ले लो, पेरोक्साइड जैसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड ले सकते हो, या examiner R two O two ले सकता है, या S two S O five ले सकता है, या ऐसा भी ले सकता है R C double bond O, जो पिछले वीडियो में आपने देखा होगा मेंस का ये चॉइस, सॉरी एक छूट गया और oxygen, O C double bond O R ऐसे करके भी लिया गया, यहाँ पे पेरोक्सी लिंकेज है, तो ये सब पेरोक्साइड है। इस केस में अगर ऐसा केस आ जाए एच बी आर के साथ कोई पेरोक्साइड दिख जाए, तो इसमें एच एंड बी आर का एंटी मार्कोनिकॉव कराना है उल्टा, यानी मार्कोनिकॉव में मैंने बताया कि एच प्लस को उस कार्बन पे ऐड करना है जिस पे ज़्यादा Hydrogen है, तो एंटी मार्कोनिकॉव में एच को उस कार्बन पे ऐड करना होगा जिस पे कम Hydrogen है, तो ये एंटी मार्कोनिकॉव, मार्कोनिकॉव एडिशन होना है इसमें, ठीक है। बाकी आप पूछो कि सर क्या H C L, H F and H I, इनमें एच अगर पेरोक्साइड हम लें तो कोई असर होगा पेरोक्साइड का? मैं कहूँगा कोई असर नहीं होना है, नो इफेक्ट। ये हमेशा चाहे पेरोक्साइड आप लो या ना लो, इनका ऑलवेज मार्कोनिकॉव होना है, ध्यान भी नहीं देगा पेरोक्साइड पे मार्कोनिकॉव एडिशन, इसीलिए पेरोक्साइड इफेक्ट सिर्फ एच बी आर में ऑब्जर्व किया जाता है। पेरोक्साइड नहीं है तो एच बी आर भी मार्कोनिकॉव ही शो करेगा, पेरोक्साइड आ गया तो H B R anti Markovnikov करेगा। तो ये दूसरा चीज़ ध्यान में रखना है रिएजेंट। तीसरा देखो, जो थर्ड कैटेगरी आती है water addition, H two O addition. Water addition के देखो क्या क्या तरीके हैं, इसमें दो मेन तरीका है। एक होता है ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, जिसमें कि H G O A C whole twice H two O followed by N A B H four, ये लेगा। तो आपसे कोई पूछे कि ये रिएजेंट एरो पे दिख जाए तो हम क्या करेंगे, तो सबसे पहला एल्कीन की बात हो रही है, ध्यान रखना ये एल्कीन में ही मिलेगा। अगर ये मिल जाए तो आपको मार्कोनिकॉव एडिशन ऑफ वाटर करना है एच एंड ओ एच का। तो यहाँ पे आप सीधे लिख दो H and H plus and O H minus addition कराना है एंड मार्कोनिकॉव। मार्कोनिकॉव एडवांस के लिए तो और ज़्यादा डिटेल में हमें जाना पड़ता है, कौन किससे आता है वगैरह वगैरह, अभी सिर्फ मेंस के लिए मैं बता रहा हूँ। मार्कोनिकॉव एडिशन कराना होगा। और इसके अलावा आप ले सकते हो बी टू एस सिक्स, दूसरा तरीका है B two S six T H F tetrahydrofuran और followed by H two O two, H two O two लेना होता है। अगर ये लिखा लिया हुआ है एरो पे तो आप समझ जाओ आपको H plus and O H minus का ही एडिशन कराना है, लेकिन एंटी मार्कोनिकॉव।
मार्कोनिकॉव, ये कराना है। तो ये इतनी स्टोरी हो गई। इसके अलावा भाई ठीक है, रिएक्शन में इतने रिएजेंट का रोल हमने सीख लिया। और इसके अलावा क्या, थर्ड था ये, फोर्थ में आते हैं। फोर्थ में है ओजोनोलिसिस। ओजोनोलिसिस, ओजोनोलिसिस में क्या करते हैं, ओजोन के साथ रिएक्शन कराया जाता है, ठीक है। दो तरीके से होगा, एक बार ओजोन लिया जाएगा जिंक वगैरह के साथ, जिंक एच टू ओ दिख जाए तो ये समझो रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, सिर्फ काटना है और ऑक्सीजन लगा देना है। तो ये काटोगे तो कटा हुआ पार्ट ऐसे आपको दिखाई देगा, आर सी एच ये कटा हुआ पार्ट, और सी आर और ये सी एच थ्री ये कटा हुआ पार्ट, उसके बाद ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगा दो, यही प्रोडक्ट छोड़ देना है। तो ये एल्डिहाइड है, यहाँ लिख दो आर सी एच ओ, और ये कीटोन है, यहाँ लिख दो R C double bond O C H three, that's it. बहुत बार इस जिंक को यूज़ ही नहीं करेगा एग्जामिनर, तो उस केस में सिंपली जो एल्डिहाइड है उसको आपको Carboxylic acid में ऑक्सीडाइज कर देना है, ठीक है, क्योंकि जिंक इस, इस पूरे प्रोसेस में एच टू ओ टू बनता है, तो जिंक उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, तो इसीलिए H two O two further oxidise नहीं कर पाता है। हाँ, कीटोन कभी ऑक्सीडाइज नहीं होता है। तो मान लो इसी का ऐसे मैं दे दूँ, आ, अगर एग्जामिनर कहे कि भाई मैंने इसमें इस बार जिंक नहीं लिया है, ठीक है, एच टू ओ टू ले लिया है, एच टू ओ टू लिख भी सकता है, ना भी लिखे, सब ऑक्सीडेटिव है, तो उस केस में यही प्रोसेस करना है। यहाँ तक तो पहुँच जाओ, उसके बाद कीटोन को तो कॉपी कर लो, कीटोन का कीटोन ही रहने देना है आपको, लेकिन जो जो एल्डिहाइड मिले उसको Carboxylic acid में ज़रूर बदल दो, बस इतना ही डिफरेंस आता है। फिर इसके बाद चौथा ये हो गया, पांचवा, पांचवा को हम कहते हैं हाइड्रॉक्सिलेशन, हाइड्रॉक्सिलेशन रिएक्शन। देखो हाइड्रॉक्सिलेशन भी दो तरीके से होता है, एक होता है सिन, सिन मतलब दोनों ओ एच सेम साइड से लगेंगे, सिन हाइड्रॉक्सिलेशन, दूसरा होता है एंटी। दो ही मेथड है। सिन के लिए Baeyer's reagent, cold alkaline K M N O four, acidic K M N O four भी इंपॉर्टेंट है। अभी मैं कोल्ड के एम एन ओ फोर ले रहा हूँ क्योंकि वही हाइड्रॉक्सिलेशन, हाइड्रॉक्सिलेशन का मतलब है O H and O H addition double bond पे। तो मान लो कोई ऐसे दे दे examiner, R C H double bond C H और आर है, इस पे मैंने cold alkaline K M N O four लिया, क्या होगा? तो आप सीधे बोलो भाई ये डबल बॉन्ड ब्रेक करके ओ एच ओ एच लगा देना है, दोनों सेम साइड से, अगर एक पे ऊपर लगाए तो दूसरे पे भी ऊपर लगाना है, यही होगा। और एंटी के लिए हमें यूज़ करना होता है peroxy acid, R C O O O, ध्यान रखना तीन ऑक्सीजन लिखा है मैंने, R O O O H and water, ठीक है। इस केस में अगर एरो पे ये दिख जाए तो आपको समझ जाना है कि हमें फिर से हाइड्रॉक्सिलेशन ही कराना है, लेकिन इस बार अपोजिट से लगेगा, R C O three H and H two O. तो आपको वही करना है, ब्रेक करके ओ एच ओ एच ही लगाना है, लेकिन इस बार एंटी एडिशन होगा।
ठीक है, तो ये हाइड्रोक्सिलेशन रिएक्शन नेक्स्ट जो जो मेन मेन है वो मैं बताता जा रहा हूँ। अब इसके अलावा और क्या बच गया, बस एक रिएक्शन और कहानी ख़त्म हो जाती है। हॉट, हॉट के एम एन ओ फोर, देखो हॉट के एम एन ओ फोर ये ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस का ही प्रोडक्ट होगा, similar to oxidative ozonolysis, oxidative ozonolysis के ही सिमिलर है। The only difference is, difference is कि अगर ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में कोई फॉर्मिक एसिड बनता है एच सी ओ एच, ठीक है ना, only difference is H C O H ये फर्दर ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी ओ टू में, इसको नहीं भूलना है। तो इसका मतलब क्या है, जैसे कि मान लो मैं ये कंपाउंड लूँ R C H double bond C H and R, इसकी तुम ओजोनोलिसिस कराओ O three and H two O से, एच टू ओ टू ले लेता हूँ, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस तो आप काटोगे, काटोगे तो काट के जब ऑक्सीजन जोड़ोगे तो ये आएगा दो मोल, ये एल्डिहाइड बन गया। तो आपको पता है सर ये बन नहीं सकता है, यानी हमें ये ना बना के इसका ऑक्सीडाइज वर्जन बनाना है, यानी two R C O O H aldehyde है, aldehyde will oxidise to carboxylic acid C O H. तो आप ये बनाओगे, ये नहीं बनाना है, ठीक है। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे हॉट के एम एन ओ फोर ले लूँ, hot acidic K M N O four, K M N O four और इसके साथ मैंने एच प्लस लगा दिया, तो आपको यही पूरा प्रोसेस रिपीट करना है। इसको कट करना है यहाँ से, कट करके ऑक्सीजन लगाना है, एल्डिहाइड दिख गया तो उसको फर्दर ऑक्सीडाइज कर देना है और इसमें भी आर सी ओ एच ही बनेगा, तो इसलिए कोई अंतर नहीं है। लेकिन अंतर कहाँ पे आएगा, अगर मैं ये कंपाउंड ले लूँ जहाँ पे एल्कीन एंड में है, टर्मिनल पे है, पोजीशन नंबर वन पे है। अब अगर मैं इसमें ओजोनोलिसिस कराऊँ O three and H two O two, तो वही काटोगे, ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगाओगे तो आपको दिख जाएगा एक तो एल्डिहाइड और दूसरा भी एल्डिहाइड, ठीक है ना, ये फॉर्मेल्डिहाइड होगा, C H two double bond O, ये C H two double bond O होगा ना कट के यहाँ, तो C H two double bond O is actually this, ये देखो C H two double bond O, ये भी एल्डिहाइड है, फॉर्मेल्डिहाइड। तो आपको पता है भाई ये नहीं बन सकता है क्योंकि ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस है, तो हमें क्या बनाना होगा, इसका ऑक्सीडाइज वर्जन जो कि आर सी ओ ओ एच होगा, और इस, इस एल्डिहाइड का भी ऑक्सीडाइज वर्जन जो कि एच सी ओ ओ एच होगा, ठीक है। और ऐसे ही अगर हम ले लें hot K M N O four and H plus, तो आपको यही सारा प्रोसेस रिपीट करना है, यहाँ तक पहुँचना है। लेकिन अब एक डिफरेंस और करा देना है कि ये जो फॉर्मिक एसिड बना है ना, ये नहीं रहेगा, रेदर ये फर्दर ऑक्सीडाइज होके सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाएगा, इसीलिए प्रोडक्ट ये और सी ओ टू आएगा। बस इतना ही डिफरेंस है, यही मेन पार्ट मैंने बता दिया आपको सारा चीज़, ठीक है। तो दिख गया तो मैंने सारा बता दिया, अब ये आपको बहुत हेल्प कर देगा।
देखो भाई पीसीसी ऑक्सीडेशन, इसके पहले अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो और प्लस आप एल-, अ, अ, उस Alcohol ether phenols और Aldehyde कीटोन वाला, अ, playlist चेक करना, उसमें मैंने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट का एक वीडियो बना रखा है छोटा सा, ठीक है ना। तो पीसीसी एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अल्कोहल को सिर्फ एल्डिहाइड में, देखो कोई भी अल्कोहल हो जैसे 1 डिग्री अल्कोहल, तो ये पहले इसका ऑक्सीडेशन होता है और ये एल्डिहाइड देता है, ये आर सी एच ओ देगा। ये सारा चीज़ मैंने डिटेल में बताया हुआ है कैसे क्या, अभी मैं उतना डिटेल में नहीं बताना चाह रहा हूँ। एल्डिहाइड देता है और फिर जब ऑक्सीडेशन आप कराओगे तो ये Carboxylic acid जो अभी हमने यूज़ किया था ये देता है। अगर आप माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लोगे तो अल्कोहल को सिर्फ यहीं तक पहुंचा पाएगा, एल्डिहाइड तक, माइल्ड के केस में। और अगर स्ट्रांग लोगे तो अल्कोहल को Carboxylic acid तक पहुंचाएगा, यहाँ तक अगर स्ट्रांग लोगे तो। अब स्ट्रांग कौन होता है, माइल्ड कौन होता है, इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप मेरी प्ले, playlist में जाके देखना, अल्कोहल वाले में होगा या फिर एल्डिहाइड वाले में होगा, वो मैंने उसका लिंक दे रखा है। तो आपको ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों के लिए वो परमानेंट सॉल्यूशन है, तो उसको आप ज़रूर वॉच कर लेना। तो उसमें पीसीसी आपको मिल जाएगा, ये माइल्ड होता है। तो देखो इस पर पीसीसी का कोई असर ही नहीं हो, कोई अल्कोहल तो है नहीं, ठीक है, तो कोई लेना देना नहीं है, तो यूजलेस। ओजोनोलिसिस, हाँ ओजोनोलिसिस करेंगे, लेकिन पंगा क्या आएगा, ओजोनोलिसिस अभी मैंने बताया भी है, काटोगे ऑक्सीजन लगाओगे तो एक कार्बन ही गायब हो जाएगा, यही भाग जाएगा, तो इसमें कार्बन ही कम हो जाएगा, जबकि का-, यहाँ पे कार्बन, इस ओरिजिनल कंपाउंड के कार्बन, ठीक है, और इस, इसके कार्बन सेम है, तो इसका मतलब हमें कार्बन काट के अलग करना नहीं है, तो ओजोनोलिसिस भी गायब। बी टू एस सिक्स अब आ गया, ये देखो बी, अ, जो बी टू एस सिक्स मैंने लिखा है ना, हाइड्रोबोरेशन कहाँ गया, एच टू ओ टू में मैं लेके आता हूँ, ये रहा बी टू एस सिक्स। तो B two S six basically B H three का ही डाइमर है, बी एच थ्री का ट्वाइस कर दो, तो यही वहाँ पे लिया हुआ है। अभी जो केस है वो यही केस है, देख रहे हो बी एच थ्री, जिसको कि बी टू एस सिक्स भी आप लिख सकते हो, एच टू ओ टू, ठीक है ना, O H negative followed by P C C, भाई ये काम कर जाएगा, ठीक है। एक्चुअल में टी एच एफ जो लेते हैं ना, आपको कहोगे सर इतना अंतर कैसे है, तो मैं बता देता हूँ। ये जो T H F tetrahydrofuran B two S six के साथ मैंने लिया, कहाँ गया, हाँ ये टी एच एफ, तो ये T H F basically B two S six को बी एच थ्री में ही कन्वर्ट करता है। तो एग्जामिनर ने क्या किया, इन सब की जगह बी एच थ्री लिख दिया, तो बात बराबर है, उसके साथ एच टू ओ टू लिखा है। तो अब ये सेट कर जाएगा, क्यों, क्योंकि इसमें आप anti Markovnikov addition of water कराओगे, वहाँ पे मैंने शायद लिख दिया है एंटी मार्कोनिकॉव, अगर छूट गया हो तो मैं भी लिख दूंगा, मुझे ध्यान नहीं है, हाँ लिख दिया एंटी मार्कोनिकॉव एडिशन। तो यहाँ पे आप एंटी मार्कोनिकॉव कराओ पहले, तो एंटी मार्कोनिकॉव कराओगे तो आपको सर इस पर एक भी Hydrogen नहीं है और इस पर दो Hydrogen है। तो जब हम बी टू एस सिक्स से इसको ट्रीट करेंगे, B two S six T H F, and H two O two से। तो आप कहोगे सर ये तो एंटी मार्कोनिकॉफ लगेगा, मैं कहूँगा हाँ, तो एंटी मार्कोनिकॉफ आप, आप जब लगाओगे तो आपको you are bound to attach hydrogen on the carbon with less number of hydrogen. तो इस पर एक भी Hydrogen नहीं है, तो Hydrogen को हमें इस पर लगाना होगा, ओ एच को इस पर, क्योंकि मार्कोनिकॉफ होता तो एच को, वाटर के जो दो कंपोनेंट है ना, एच एंड ओ एच, तो एच को उस पर लगाना होता जिस पे ज़्यादा Hydrogen ऑलरेडी है। तो एंटी कर रहे हैं तो इस पे लगाएंगे एच को जिस पे कम Hydrogen है, तो वही मैं फॉलो कर रहा हूँ। ये सी एच थ्री सी, यहाँ पे आ गया एच और ये आ गया C H two O H. ये देखो अब अल्कोहल बन गया, वन डिग्री अल्कोहल। और इसमें पी सी सी लिया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये माइल्ड होता है तो ये इसको एल्डिहाइड तक ऑक्सीडाइज कर देगा। तो इसके बाद पी सी सी लोगे तो यही बन जाएगा, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो मैंने अभी बताया था, एल्डिहाइड तक इसे पहुंचा पाता है, तो ये काम कर जाएगा। ये one degree alcohol C H O में कन्वर्ट होके ये प्रोडक्ट दे देगा, इसीलिए C option is correct. Now heading for the next, the product formed in the following reaction is, ये बेसिकली ना पॉलीमर का क्वेश्चन है, मिक्स कर दिया इसने, ठीक है ना। तो इसकी चेन पॉलीमर में मिलती है एक्चुअल में, तो मैं जस्ट आपको बता देता हूँ। सी एच टू, इसमें क्या होता है, पहले एच प्लस आता है, कार्बोकैटायन बनाता है, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन, वो स्टेबल भी है। सी सी एच थ्री, ये सी एच थ्री बन गया, ये प्लस बन गया। अब ये क्या करेगा, अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल से, यही मॉलिक्यूल फिर से लो, C H two double bond C, C H three and C H three, ये मॉलिक्यूल, फिर इसको ब्रेक करो, इस पर प्लस, क्योंकि थ्री डिग्री पे प्लस ज़्यादा स्टेबल, और इस पर माइनस, और माइनस जाके इसके साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही माइनस जुड़ेगा, मैं इधर कर रहा हूँ, तो ये बन जाएगा C H three C C H three, ठीक है ना, एक और सी एच थ्री, ये वाला सी एच थ्री को मैंने नीचे करके लिख दिया, और इस कार्बन का एक नया बॉन्ड इस सी एच टू के साथ जोड़ रहा हूँ, सी एच टू और ये सी, इस पर दो सी एच थ्री हैं और ये प्लस, ठीक है, यही आ गया। ये टूटा था ना तो इसके ऊपर प्लस था, बस अब ये प्लस कहीं से एच प्लस एच प्लस ले लेगा, इसी का कहीं से एच प्लस ले लेगा, तो यही प्रोडक्ट बनता है, ठीक है ना। यही दे देगा, थ्री डिग्री इसीलिए ले रहे हैं, यही जो है ना ये अपना एच प्लस, ठीक है ना, इसको दे देगा यहाँ से एच, एच प्लस कह रहा हूँ मैं, एच माइनस, मतलब एच इसको मिल जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। ये एच माइनस इस पर लग जाएगा और ये वापस यही कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। ये वाला कंपाउंड जो साथ में ये लिया था ना, इसी के एच को, एच माइनस को हटा के प्लस छोड़ के इसके ऊपर अटैच कर रहे हैं। तो ये एक कार्बन पे तीन मिथाइल लगाओ और दूसरे एंड पे एक कार्बन पे दो मिथाइल, अब बीच में एक सी एच टू, ऐसा ढूंढ लो, तीन मिथाइल, तीन मिथाइल, तीन मिथाइल, दो मिथाइल, नौ, ये रहा, नहीं ये तो क्वेश्चन ही है, दो, हम्म, तीन मिथाइल, दो, हाँ ये आ गया बी। देखो एक कार्बन पे, एक एंड पे कार्बन पे तीन मिथाइल है, ये रहा, और दूसरे एंड पे कार्बन पे दो मिथाइल, ये रहा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Now heading for the next, ये देखो आ गया ना H G O A C, ठीक है, H two O two followed by N A B H four. और मैंने क्या बताया था, इसे Markovnikov addition of H and O H, H और ओ एच का मार्कोनिकॉव एडिशन। तो प्रॉपर लिखें तो ये सी एच टू है, इस पर दो और इस पर एक Hydrogen है। तो अब मार्कोनिकॉव कराना है हमें, मार्कोनिकॉव एडिशन कराना है, तो एच को उस पर भेजना होगा जिस पर ज़्यादा Hydrogen है, तो एच इस पर जाएगा, और ओ एच को उस पर भेजना होगा जिस पर कम Hydrogen है, तो ओ एच इस पर जाएगा। तो इसीलिए फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इस पर ओ एच और इस पर एच। ठीक है, नाउ सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स क्वेश्चन कह रहा है halogenation of which one of the following will yield meta, meta substituted product with respect to methyl group as a major product. कह रहा है कि मिथाइल के रिस्पेक्ट में मेटा पे हमें चाहिए, मेटा सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट चाहिए मिथाइल ग्रुप के रिस्पेक्ट में, ठीक है, और हेलोजिनेशन करा रहे हैं। तो देखते हैं, पहले रूल बता देता हूँ मैं क्या होता है। देखो बेंजीन में तीन कंडीशंस हो सकती हैं। अगर एक एक्टिवेटिंग ग्रुप है, ठीक है, और दूसरा भी एक्टिवेटिंग ग्रुप है, ठीक है, तो जो स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग ग्रुप होगा इन दोनों में से, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रोफाइल जाएगा। ध्यान रखना कोई भी एक्टिवेटिंग ग्रुप ऑर्थो पैरा पे ग्रुप को अटैच करना चाहता है। तो मान लो ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो ये चाहेगा कि इस इस पोजीशन पे, क्योंकि पैरा ऑक्यूपाइड हो चुका है, इस इस पोजीशन पे आए। और अगर ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है, मैं इसको ग्रीन से लिख रहा हूँ, तो ये चाहेगा कि इस पे और इस पे आए, ठीक है, इन दोनों पे आए, तो इन दोनों में झगड़ा होगा। तो जो स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग होगा वो विनर होगा। अगर मान लो ये स्ट्रॉन्ग है, सपोज मैंने इसमें स्ट्रॉन्ग का टैग लगा दिया और ये वीक का टैग लगा दिया, ठीक है, तो ये इसके अकॉर्डिंग इसके ऑर्थो पे जाके प्रोडक्ट फॉर्म होगा, वो मेजर होगा। तो ऑलवेज ध्यान रखना, दो अगर एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो इलेक्ट्रोफाइल जो होगा स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग के अकॉर्डिंग अटैच होगा। दूसरा केस आता है कि एक एक्टिवेटिंग हो और एक डीएक्टिवेटिंग हो, तो क्या होगा, एक्टिवेटिंग ग्रुप हो, दूसरा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो, कहीं पे भी लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लगाया ताकि झगड़ा हो दोनों में। अब यहाँ लगा दोगे तो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप मेटा पे चाहता है, मान लो कोई यहाँ पे लगा दे, यहाँ ना लगा के यहाँ लगाए, तो ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप मेटा डायरेक्टिंग होगा, ये चाहेगा मेटा पे जाए और एक्टिवेटिंग ग्रुप चाहेगा ऑर्थो पे आए, तो झगड़ा ही नहीं होगा। तो हम डिसाइड क्या करेंगे, इसलिए मेटा पे लगा दिया। अब इसे जो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है वो चाहेगा, ये चाहेगा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप चाहेगा कि इसके रिस्पेक्ट में मेटा पे जाए, तो इधर तो मेटा ये रहा, इस यहाँ से शुरुआत करोगे तो ये ऑर्थो ये मेटा, तो मेटा ऑक्यूपाइड है तो कोई मतलब नहीं, इस साइड से ऑर्थो और मेटा ये खाली है, तो ये चाहेगा इस पे जाए।
और अगर आप इसको लोगे एक्टिवेटिंग ग्रुप को, तो ये चाहेगा इसके ऑर्थो और पैरा पे जाए, इस पे, इस पे और इस पे जाए, तो अब झगड़ा हो रहा है, अलग अलग पोजीशन को फेवर कर रहे हैं। तो इस केस में ऑलवेज विनर होगा एक्टिवेटिंग ग्रुप, चाहे कितना भी वीक क्यों ना हो, ठीक है ना, ऑलवेज विनर यही होगा, इसी के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनाना है, चाहे डीएक्टिवेटिंग ग्रुप बहुत स्ट्रांग ही क्यों ना हो जाए, एक्टिवेटिंग के ही अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा। और अगर दोनों डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो जाएं, मान लो D A G D A G है, तो जो स्ट्रॉन्गर होगा deactivating group, D A G और D A G, deactivating group, और मान लो ये स्ट्रॉन्ग है, ये स्ट्रॉन्ग है, रेजोनेंस वगैरह से डीएक्टिवेट कर रहा है, तो ये विनर हो जाएगा। यही तीन स्टोरी है, ठीक है। तो अब आते हैं इस केस में, पहले में हम देखते हैं ये रहा मिथाइल, ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है, हाइपर कॉन्जुगेशन से या इंडक्टिव से जैसे भी कह लो, बेंजीन को भर भर के इलेक्ट्रॉन देगा। ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, क्यों है? क्योंकि इसका स्ट्रक्चर बनाओ, एल्डिहाइड है C double bond O H, यही एल्डिहाइड ग्रुप, तो ये रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन खींच के बेंजीन पे प्लस, और बेंजीन पे प्लस करने, करने का मतलब है बेंजीन से उसने इलेक्ट्रॉन कम कर दिया, तो इसीलिए ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। और ये इंडक्टिव से इलेक्ट्रॉन डोनेट करके बेंजीन के इलेक्ट्रॉन को बढ़ा रहा है, इसीलिए एक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो एक डीएक्टिवेटिंग ग्रुप और एक एक्टिवेटिंग ग्रुप, विनर ऑलवेज यही होगा। और ये विनर होगा तो ये अपने ऑर्थो पे और पैरा पे ग्रुप को भेजेगा, बहुत आसानी से ग्रुप फॉर्म होगा, प्रोडक्ट फॉर्म होगा। तो इसके मिथाइल के रिस्पेक्ट में इसमें मेटा पे नहीं गया, मेटा सब्सटीट्यूटेड चाहिए था, मेजर प्रोडक्ट नहीं गया, तो इसीलिए ये ऑप्शन नहीं। फिर इसमें देखो मिथाइल एक्टिवेटिंग और ये डीएक्टिवेटिंग, क्योंकि एन ओ टू का भी स्ट्रक्चर देखोगे तो ऐसा आता है, nitrogen N double bond हो, कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो, तो फिर ये रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन को खींच के एन ओ टू बेंजीन में इलेक्ट्रॉन को कम कर देता है, इसीलिए ये फिर से डीएक्टिवेटिंग ग्रुप और ये एक्टिवेटिंग ग्रुप। भाई जब ये एक्टिवेटिंग है तो यही विनर होगा, तो ये तो जहाँ मर्जी वो अपने चॉइस के पोजीशन पे भेजेगा, तो इसके रिस्पेक्ट में मेटा पे आना ही नहीं है, क्योंकि activating group always ortho para directing होता है, तो इसीलिए ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता है। यहाँ पे आते हैं, इस बार ये मार खा गया, क्योंकि इस बार ओ एच है, ओ एच इस बार रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, इसीलिए रेजोनेंस से अगर इलेक्ट्रॉन, और ये तो इंडक्टिव से कर रहा है या हाइपर कॉन्जुगेशन से कर रहा है, तो हमें पता है इंडक्टिव और रेजोनेंस में रेजोनेंस इज स्ट्रॉन्गर इफेक्ट, तो इसीलिए ये बेटर डोनर हो रहा है, रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन डोनेट करके एक्टिवेट कर रहा है, तो ये हो गया स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग ग्रुप और ये हुआ वीक एक्टिवेटिंग ग्रुप। इस बार दोनों ही एक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो हमें पता है ये विनर होगा। तो ये जब विनर होगा ओ एच, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, ये रहा ओ एच, जब विनर होगा तो ओ एच किस किस पोजीशन को फेवर करेगा, तो आप कहोगे ना सर ये अपने ऑर्थो और पैरा को करेगा, तो ये रहा इसका ऑर्थो और ये रहा इसका पैरा, इसी पोजीशन पे ग्रुप को भेजेगा, यानी ओ एच के रिस्पेक्ट में ग्रुप जो इलेक्ट्रोफाइल अभी है सी एल, हेलोजिनेशन करना है तो हेलोजिनेशन के लिए C L plus is the electrophile, तो ये सी एल प्लस को चाहे तो इस पोजीशन पे भेजेगा या इस पोजीशन पे भेजेगा। तो आ गया ना सी एच थ्री के रिस्पेक्ट में मेटा पे, सी एच थ्री यहाँ पे लगा हुआ है तो ये ऑर्थो हुआ पहला पोजीशन और दूसरा मेटा, तो सी एच थ्री के मेटा पे आ गए, इसीलिए थर्ड ऑप्शन इज़ करेक्ट. और इस बार फिर से वही कहानी है भाई, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप एक्टिवेटिंग ग्रुप यही विनर होगा तो अपने चॉइस के पोजीशन पे भेजेगा, तो इसीलिए third option is correct in this case. ये देखो ये ओजोनोलिसिस का केस आ गया, reductive ozonolysis, Z N H two O, Z N H two O, उल्टा जाना है। ईथेन वन टू डाई कार्बेल्डिहाइड, ठीक है। अच्छा ईथेन पे दो का वन और टू पे एल्डिहाइड देना है, तो मैं बना देता हूँ H C double bond O C double bond O H. एक मिनट, मैंने कुछ गड़बड़ किया है, आ, ये अल हो जाएगा ना, just a minute, just a minute. Ethane पहले बनाओ और उस पर दो एल्डिहाइड लगाओ, एक C H two C H two, इस पर दो एल्डिहाइड लगाओ, C H O C H O, अब ठीक है। वो डायल हो जाता, ग्लायोक्सल का फॉर्मूला है वो सी एच ओ, अब सही है, ठीक है। तो ये रहा ये कंपाउंड और ये है ग्लायोक्सल। ग्लायोक्सल मतलब दो एल्डिहाइड आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये दोनों बन रहे हैं, तो कैसे करेंगे, तो इसमें क्या करते हैं, हम काट के ऑक्सीजन जोड़ते थे ओजोनोलिसिस में, मैंने बताया था डबल बॉन्ड को काट के ऑक्सीजन जोड़ेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऑक्सीजन को हटा के डबल बॉन्ड देंगे। तो ये देखो पहले वाले का ग्लायोक्सल को मैंने बना दिया और इस वाले को, इसके भी एल्डिहाइड को रखा, इसके बाद दो सी एच टू है और फिर इसके एल्डिहाइड को रखा, ये हटा, ये हटा, ठीक है। और इसके हटने से one two three four five six, छः मेंबर की रिंग बनेगी, सिक्स मेंबर की रिंग बनेगी, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड दे दिया। एक तो ये आ गया ए हमारा, ऐसे ही दूसरे वाले को फाइव ऑक्सो हेक्सिनल, पहले तो छः कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः, अल एल्डिहाइड लगा दो, हेक्सिनल, और फाइव पे ऑक्सो, यानी one two three four five, five पे ऑक्सो, ये बना दिया, ठीक है। One two three four five, five member की रिंग बनेगी क्योंकि इसके दोनों ऑक्सीजन आमने सामने रखो घुमा के। तो ये सी एच थ्री कर दिया, ये सी, ये कार्बन, डबल बॉन्ड हो किया, उसके बाद ये कार्बन, ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, और फिर ये जो एल्डिहाइड है इसके कार्बन और ऑक्सीजन को अगल बगल में ये हटा दिया। हटाने के बाद इनके बीच में डबल बॉन्ड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव मेंबर की रिंग।
यहाँ डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड वाले कार्बन से एक मिथाइल लगा देंगे, ये आ गया। तो अब आप देख लो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इस केस में। ये तो one, one two three one three hexadiene यही होना है। पहले तो इसी को पकड़ते हैं, cyclo hexa one three diene ये मैच कर रहा है, साइक्लो हेक्स वन थ्री डाइन और तो कहीं नहीं है, साइक्लो हेक्स वन थ्री डाइन ये दोनों है भाई, ठीक है। तो इन दोनों में से अब दूसरे वाले का, ठीक है, ये मिथाइल लगा हुआ है वन पे और वन पे ईन भी है, तो one methyl cyclopent one ene, one पे डबल बॉन्ड, ये वन कार्बन है, वन पे डबल बॉन्ड और वन पे ही मिथाइल है, one methyl cyclopent one ene, अच्छा ये, ये साइक्लोपेंटीन कह दिया, ये गलत हो गया, और यहाँ पे सही है one methyl cyclopent one ene, D option is correct. Now heading for the next, eighth पे आते हैं। ये ग्रिग्नार्ड की प्रॉपर्टी मेरे प्रीवियस वीडियो में बहुत जगह पे इसको मैंने यूज़ किया है, ये फिर से आ गया। मैंने ऑलवेज बताया है ऑर्गेनोमेटेलिक है, लिथियम प्लस होगा, बी यू पे माइनस। कोई भी ऑर्गेनोमेटेलिक्स, ऑर्गेनोमेटेलिक्स का मतलब है जिसमें कार्बन और मेटल के बीच में बॉन्ड हो, ग्रिग्नार्ड इज ऑल्सो ऑर्गेनोमेटेलिक्स। तो कोई भी ऑर्गेनोमेटेलिक्स होगा वो आर माइनस देगा, चाहे इसके बगल में एल आई प्लस हो या एम जी टू प्लस हो, एम जी प्लस हो, ग्रिग्नार्ड का केस एम जी बी आर होता है, कोई भी हो, ये आर माइनस देगा। और ये जो आर माइनस होता है ना, बहुत अच्छा बेस है, बेस है या न्यूक्लियोफाइल है, बहुत ही अच्छा। तो अब बेस का क्या मतलब है? बेस का ये मतलब है कि मान लो तुम एल्कोहल लेते हो, इसके साथ आर माइनस कुछ भी ले लो, आर एल आई अभी दिया है तो मैं एल आई ले लेता हूँ, तो ये इस एसिडिक Hydrogen को हटा लेगा, ये R O minus L I plus बना देगा और खुद आर एच बना देगा। मान लो इसको आर डैश कर देते हैं तो आर डैश ये आर एच बना देगा, एल्केन का मेथड ऑफ प्रिपरेशन। फिर आपको हो गया सर और कौन सा एसिडिक Hydrogen, मैं कहूँ कोई भी एसिडिक Hydrogen, इवन पानी हो, पानी का भी ये Hydrogen जो है ना इलेक्ट्रोनेगेटिव से लगा हुआ है, ये इसके साथ भी दनादन रिएक्ट करेगा। इसको मैंने क्यों आर डैश कर दिया, आर एल आई प्लस ये माइनस, ये इसको भी हटा देगा, इससे भी आर एच बनाएगा और एल आई ओ एच बन जाएगा। फिर और कौन सा, तो जो ट्रिपल बॉन्ड कार्बन है ना उसका Hydrogen ये भी एसिडिक है, बहुत कम एसिडिक होता है, लेकिन इतना होता है कि मतलब ऑर्गेनोमेटेलिक्स बहुत ईजीली इससे रिएक्ट करेंगे। ये इसको हटा के फिर से ये आर एच बनाएगा और ये R C triple bond C negative और ये एल आई प्लस बना देगा। तो यही स्टोरी होनी है इन सारे केसेस में, ठीक है। तो ये अभी मुझे दिख गया यहाँ पे, ये ट्रिपल बॉन्ड दिया हुआ है, तो ये नॉर्मल ब्यूटाइल है सी फोर एच एट नाइन, और ये इसको मैं लिख रहा हूँ एक कार्बन इधर और एक कार्बन इधर, तो ये कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन और इस साइड Hydrogen लगा हुआ है। इसको जब हमने इससे ट्रीट किया, ठीक है, नॉर्मल बी यू से, तो बी यू पे माइनस आएगा, एल आई प्लस आएगा। ये वही तरीका, एसिडिक Hydrogen को हटा के नॉर्मल ब्यूटेन बना देगा, नॉर्मल ब्यूटेन, और वहाँ पे बन गया C four H nine C triple bond C minus. थोड़ा छोटा लिखना पड़ रहा है मेरे को, ठीक है। नॉर्मल ब्यूटेन अलग हो गया और ये न्यूक्लियोफाइल बन गया माइनस। अब इसके बाद इस न्यूक्लियोफाइल को ये ट्रीट कर रहा है इससे, normal C five H eleven C L, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, नॉर्मल है C five H eleven C L, तो मैं लिख देता हूँ C five H eleven C L. तो ये एज अ न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा और इसको भगा देगा। तो इसके भागते ही क्या होगा, सी फोर एच नाइन तो लगा ही हुआ था, सी ट्रिपल बॉन्ड सी आएगा और इसके side C five H eleven लग जाएगा, क्योंकि जहाँ से सी एल है उसको भगा के ये कार्बन जुड़ गया। ये सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है और ये बहुत फेमस मेथड है एल्काइन में, स्मॉल एल्काइन से बिग एल्काइन बनाने का मेथड होता है। तो ये हमारे पास आ गया। अब इसके बाद वही लिंडलर कैटलिस्ट जो मैंने बताया था आपको, सिस बनाता है, सिस एल्कीन। तो लिंडलर कैटलिस्ट लोगे S two P D B S O four quinoline, तो ये सिस बना देगा, यानी C four H nine carbon double bond C five H eleven और यहाँ पे एच एंड ये एच, ये आ गया हमारे पास। अब इसको मैच करा लो भाई, ये तो हो ही नहीं सकता है, ये भी नहीं हो सकता है, normal and C five, C five H eleven and normal butyl, yes ये सही है, सिस भी बना रही है, दोनों एक साइड में है, तो सी ऑप्शन इज़ करेक्ट. तो ये मैंने बता दिया। और ये ध्यान भी रखना इस चीज़ को, ग्रिग्नार्ड की प्रॉपर्टीज़ को। वैसे अगर आपने प्रीवियस वीडियोस मेरे सारे देखे होंगे, ठीक है, 19 के, 20 के, 21 के, तो Aldehyde कीटोन में तो 50 टाइम्स एटलीस्ट यूज़ हुआ है, ठीक है, और ये बहुत हेल्प करता है ये सारी चीज़ें। आते हैं नेक्स्ट, कह रहा है product A of the following sequence of reaction is ethyl benzene. पहले तो मैं इथाइल बेंजीन यहाँ बना लेता हूँ। बेंजीन पे मैंने लगा दिया ethyl C H two C H three. इसके बाद इसको कह रहे हैं बी आर टू और एफ ई से ट्रीट कर रहे हैं। ये लो भाई, इसको बी आर टू और एफ ई से, तो B R two F E क्या क्या देगा मैं बता दे रहा हूँ। बी आर, बी आर और एफ ई। इसको बहुत लोग कहते हैं कि ये इसके साथ रिएक्ट करके F E B R three बना के फिर अटैक करेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ना है उससे, मैं डायरेक्ट एफ ई का ही अटैक करा रहा हूँ। ये करके आपको इस बी आर को बी आर प्लस के फॉर्म में फ्री कर देगा और ख़ुद F E B R minus हो गया। छोड़ दो इसे, भूल जाओ अब इसको।
ये बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल है, यही जाके इसमें अटैक करेगा। तो ये एक एक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो इसके ऑर्थो पे या पैरा पे अटैक कर सकता है। तो ऑर्थो को अभी अवॉइड करके मैं पैरा पे करा रहा हूँ क्योंकि ऑर्थो पे स्टेरिक हिंड्रेंस होगा, ठीक है। तो इसीलिए पहला अटैक बी आर का हुआ इसके पैरा पे, क्योंकि ये एक एक्टिवेटिंग ग्रुप है और activating group ortho para directing होता है। तो ये आ गया C H two C H three और यहाँ पे लग गया हमारे पास बी आर. अब इसके बाद इसने सी एल टू और हीट किया है, सी एल टू के साथ और हीटिंग किया है। तो देखो ये जो सी एल टू के साथ और हीटिंग किया है, ये जो रिएक्शन है, कभी भी आपको सी एल टू के साथ एच न्यू दिख जाए या सी एल टू के साथ हीटिंग दिख जाए, पहला चीज़ ये एल्केन का रिएक्शन होता है क्योंकि फ्री रेडिकल से जाता है। तो एल्केन पे ही होगा, बेंजीन के किसी कार्बन पे नहीं कराना है, ये साइड वाले कार्बन पे कराना है और ये फ्री रेडिकल से होता है। और आपको पता है फ्री रेडिकल यहाँ ज़्यादा स्टेबल होगा क्योंकि यहाँ पे अगर फ्री रेडिकल आएगा तो बेंजीन के साथ रेजोनेंस में रहेगा, पाई सिग्मा पाई। तो इसीलिए इतना पता चल गया कि इसका रिएक्शन इस वाले कार्बन से होना है। और होता क्या है इसमें, सी एल टू क्या करेगा, यहाँ से एक एच हटा के एच सी एल बनाएगा और उस एच की जगह पे एक दूसरे सी एल को बैठा देगा। जो बचपन में नहीं रिएक्शन करते थे इस, इसके साथ C L two H nu, तो पहले एक को हटाते थे C H three C L plus H C L, है ना, ये वही रिएक्शन है। तो यहाँ से एच को हटा के हम एक सी एल बैठा देंगे, C H C L and C H three, और साथ में एक एच सी एल निकल गया। उसके बाद आ गया, देखो ये अल्कोहलिक के एच आ गया ना, जो मैंने उस लिस्ट में भी बताया था। अल्कोहलिक के एच आया तो beta elimination H B R हटेगा, एच एक्स। तो ये देखो अब ये सी एच थ्री था तो मैं इसको सी एच टू करके एक एच को अलग कर रहा हूँ, और जैसे ही मैं अल्कोहलिक के एच दूंगा आपको इसको हटा देना है, बीटा एलिमिनेशन करा देना है, और बीटा एलिमिनेशन कराते ही प्रोडक्ट आ जाएगा C H double bond C H two. तो ढूंढते हैं कौन सा ये प्रोडक्ट है, कहाँ पे है, ये रहा, दिख गया डी ऑप्शन, बी आर और यहाँ पे C H double bond C H two. Now next आते हैं, कह रहा है two isomers A and B with molecular formula C four H eight, C four H eight formula दिया हुआ है, एल्कीन का है, C N H two N वाला फॉर्मेट है, एल्कीन है, यानी एक डबल बॉन्ड है इसमें। कह रहा है gives different product on oxidation with K M N O four in acidic medium. देखो hot acidic K M N O four वाला आ गया जो मैंने बताया था, product is similar to oxidative ozonolysis, सिर्फ एक डिफरेंस आता है, फॉर्मिक एसिड सी ओ टू में चला जाएगा, ठीक है। तो ए और बी है। अब कह रहा था isomer A on reaction with K M N O four and H plus, वही hot acidic K M N O four gives effervescence of a gas. इसका मतलब ये सी ओ टू बना, और सी ओ टू बना तो इसका मतलब डबल बॉन्ड कार्बन नंबर वन पे होना चाहिए।
ठीक है, ये हमें पता चल गया। तो gives effervescence of a gas and gives a ketone. तो कार्बन नंबर वन पे ये तय हो चुका है, बताया था ना, ऐसे अगर हो सी एच टू तभी फॉर्मिक एसिड बनेगा, बाकी यहाँ पे कुछ भी हो। ये काटोगे ये फॉर्मिक एसिड में जाएगा और ये फॉर्मिक एसिड फिर सी ओ टू में जाएगा। ये बता रखा है मैंने, आप थोड़ा सा पीछे करके वीडियो को वॉच कर लेना अगर नहीं समझ में आया होगा तो। तो आ जाओ पहले ढूंढते हैं। ये इकलौता दिख गया वन ईन, बाकी तो टू है। प्रोपीन, टू मिथाइल प्रोपीन, एक मिनट वेरीफाई करना पड़ेगा। ट्रांस ये नहीं हो सकता है, ब्यूट टू इन नहीं हो सकता, ये ब्यूट टू इन, लेकिन ये अभी मामला फंस रहा है। एक मिनट, ये वन इन था, इसका पहले स्ट्रक्चर बनाते हैं। टू मिथाइल प्रोपीन बना लेते हैं पहले, एक दो तीन, और टू पे मिथाइल है और यहाँ पे double bond C H two और ये सी एच थ्री, यस ये भी है, वन पोजीशन पे ही डबल बॉन्ड है। ये देखो प्रोपीन में टू पे मिथाइल लगाया है और ये ब्यूट वन इन है, तो ब्यूट वन इन को भी यहाँ साइड में बनाते हैं। C H three C H two C H double bond C H two, ये सी ए रूल्ड आउट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये कीटोन नहीं देगा। मान लो आप इसकी हॉट के एम एन ओ फोर से आप रिएक्शन कराओ इसका, ठीक है, K M N O four and acidic medium में, तो आप इसको काटोगे, चलो ये तो फॉर्मिक एसिड है, सी ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन इसका क्या, ये एल्डिहाइड बनेगा ना, कटने के बाद ऑक्सीजन लगेगा तो सी एच डबल बॉन्ड हो, एल्डिहाइड बनेगा, और ये एल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज होकर आपको Carboxylic acid देगा, तो C H three C H two C O H और प्लस सी ओ टू का इफर्वेंस आपको मिलेगा। तो ये कीटोन नहीं मिला, इसीलिए ये रूल्ड आउट हो गया भाई, क्योंकि इसने कहा था कि effervescence of a gas and ketone दे रहा है। हाँ ये दे देगा, क्योंकि इसको जब आप ट्रीट करोगे ना K M N O four and H plus के साथ, तो ये कटेगा और ये वही फॉर्मिक, ये पहले क्या बनेगा फॉर्मिक एसिड, और बाद में ये सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसको तो साइड में लिख दिया, that is not a headache. यहाँ पे आ जाओ, जब इसको काट के यहाँ पे ऑक्सीजन लगाओगे तो ये क्या बनेगा, C S three C C S three double bond O, यही बना। और हमें पता है ये जो कीटोन है, ठीक है, ये फर्दर ऑक्सीडाइज नहीं होता है, तो इसीलिए ये प्रोडक्ट और ये प्रोडक्ट बन गया कीटोन एंड सी ओ टू। तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए इसमें डी ऑप्शन आ जाएगा। Now heading for the next, अगला आते हैं, कह रहा है in Friedel Craft alkylation of alkene one get, Friedel Craft alkylation of alkene, ये बहुत फेमस केस है, ध्यान रखना। एनिली, सॉरी एल्कीन मैं बोल रहा हूँ बार बार, Friedel Craft alkylation of aniline, aniline बहुत ही फेमस केस है। इस, ये फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करता है, और इसका जानते हो रीज़न क्या बताया जाता है, क्योंकि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में हम लुईस एसिड लेते हैं। जब आप लुईस एसिड लोगे फ्रीडल क्राफ्ट में, तो ये लुईस एसिड इसी के लोन पेयर पे अटैक कर देगा, क्योंकि नाइट्रोजन के पास अगर लोन पेयर है तो बेस की तरह काम करता है, तो इसीलिए एन एच टू इसके साथ जुड़ जाएगा A L C L three और नाइट्रोजन पे आ जाएगा प्लस, और ओवरऑल ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो जाता है। और कभी भी डीएक्टिवेटिंग ग्रुप अगर आ गया तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करता है, तो इसीलिए यही रीज़न है कि ये फॉर्म करेगा।
ठीक है, तो अब ऑप्शन पढ़ लेते हैं। Alkylation product with ortho and para substitution, मतलब ही नहीं बनता, फ्रीडल क्राफ्ट होगा नहीं तो एल्काइलेशन का प्रोडक्ट कहाँ से बनेगा ऑर्थो पैरा पे। Secondary amine after the acidic treatment, मतलब ही नहीं बनता है सेकेंडरी एमीन बने, ये तो ऑलरेडी देखो, ठीक है, अजीब सा प्रोडक्ट है। अमाइड प्रोडक्ट मतलब नहीं बनता है। Positively charge nitrogen at benzene ring, yes ये करेक्ट है, देखो positively charge nitrogen benzene ring पे, इसीलिए डी ऑप्शन इज करेक्ट। तो इतने ही क्वेश्चंस थे, तो ये भी कवर हो गया हमारा hydrocarbon. तो आज मैंने दो वीडियोस बनाए हैं, कल मैं इसको अपलोड करूँगा, ठीक है, और नोटिफिकेशन मैंने भेज ही दिया है आप लोगों को। Okay, thanks for watching.